नमस्कार साथियों, मेरा YouTube चैनल सुविधा 2010 में सादरपूर्वक अभिनंदन। मैं हूं रविकांत भगत। आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से चर्चा करेंगे अपनी सुरक्षा अपने हाथ कार्यक्रम के तहत समुदाय का सशक्तिकरण के बारे में। तो अब बात आता है समुदाय क्या है, हम लोग इसके बारे में भी जान लेते हैं। समुदाय छोटे या बड़े समूह को कहते हैं जिसके सभी सदस्य किसी क्षेत्र की सीमा में इस प्रकार समग्र जीवन बिताते हैं कि वे किसी विशेष हित की पूर्ति की आवश्यक मात्रा ही नहीं बल्कि सामान्य जीवन की सभी बुनियादी शर्तों के पूर्ति में पारस्परिक सहयोग करते हैं। अर्थात एक टोला, एक गांव, जिससे हम लोग एक दूसरे के साथ मिलकर एक दूसरे के सुख दुख में भागीदारी होकर जीवन जीते हैं, ऐसे ही समूह को हम लोग समुदाय कहते हैं। अर्थात हम विद्यालय जिस क्षेत्र में है उस परिवेश को हम लोग समुदाय कहेंगे। और इस समुदाय का सशक्तिकरण करना है तो सशक्तिकरण हम लोग किस विषय पर करेंगे? जल, स्वच्छता एवं साफ सफाई की आदतों में वृद्धि करके। आपको मालूम होगा साफ सफाई से हमारे जो 80% बीमारी से हम लोग निजात पा सकते हैं, बच सकते हैं। तो अब बात आता है कि ये जो सशक्तिकरण है समुदाय के का, तो इसमें कौन-कौन से लोग हैं जो इनका भागीदारी निभा सकते हैं। तो चलिए हम लोग एक एक करके इसके बारे में बात करेंगे। पहला है स्थानीय प्राधिकार के निर्वाचित प्रतिनिधि, दूसरा है छात्र छात्राओं के माता पिता, और तीसरा है विद्यालय के शिक्षक। ये जो तीन समूह है, ये तीन तीनों समूह मिलकर समुदाय की सशक्तिकरण की परिकल्पना हम लोग करते हैं। समुदाय के सशक्तिकरण की महत्वपूर्ण भूमिकाओं में प्रतिनिधियों का बहुत बड़ा योगदान रहता है। जैसे आपका ग्राम प्रधान, वार्ड मेंबर, पंचायत समिति मेंबर, मुखिया, ये सब प्रतिनिधि जो निर्वाचित होते हुए आए हैं, इनका बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान है और इन्हीं के द्वारा बाकी जो भी कार्यक्रम है संचालित करना है ताकि समुदाय का सशक्तिकरण हो सके। समुदाय के सशक्तिकरण में दूसरा जो महत्वपूर्ण भूमिका है वह है छात्र छात्राओं के माता पिता। अगर देखा जाए छात्र छात्राओं की माता पिता को सबसे बड़ी भूमिका में रहना चाहिए, क्योंकि उन्हीं के बच्चे विद्यालय में पढ़ते हैं और विद्यालय में सीखते हैं, जो समाज में आके वही लोग इसका प्रचार प्रसार भी करते हैं, इसलिए इनका योगदान और भी महत्वपूर्ण हो जाता है।
और इस कड़ी में सबसे महत्वपूर्ण कड़ी जो तीसरा कड़ी है, विद्यालय के शिक्षक शिक्षिकाएं, क्योंकि ये समझदार शिक्षित होते हैं और यही जो बच्चों को सिखाते हैं नया नया कार्यक्रम, नया नया तरीके, नया नया उपाय के बारे में बताते हैं। इसलिए ये जो समुदाय का सशक्तिकरण का सबसे अहम रोल जो है ना शिक्षकों के होते हैं और शिक्षक बच्चों के द्वारा ये कार्यक्रम जो है ना ये, ये जागृति समाज में फैलाते हैं। अब बात करते हैं स्थानीय प्राधिकार के निर्वाचित प्रतिनिधि, छात्र छात्राओं के माता पिता, विद्यालय के शिक्षक शिक्षिकाओं की भूमिकाएं और जिम्मेदारियां क्या-क्या है, एक एक करके हम लोग बात करेंगे। जल स्वच्छता एवं साफ सफाई के संदर्भ में शिक्षक, बाल संसद आदि से नियमित अद्यतन प्राप्त करना, अर्थात वर्तमान परिस्थिति किस तरह से है, क्या प्रगति हो रहा है, इस पर पूरी नज़र रखना। जल स्वच्छता एवं साफ सफाई के संदर्भ में सभी माता-पिताओं को एवं समुदायों को शामिल करते हुए प्रभावी तरीके से जागरूक एवं संप्रेषित करना। इस कार्यक्रम पर आधारित रैलियां, सांस्कृतिक कार्यक्रम आदि संचालन में सहायता करना। निर्मित आधारभूत संरचना रखरखाव एवं मरम्मती का कार्य करवाना। सरकार एवं अन्य स्रोतों से अनुदान प्राप्त करना एवं उसका उचित उपयोग करना। पोषक क्षेत्र के 6 से 18 वर्ष आयु वर्ग के सभी बच्चों को विद्यालय में नामांकित करवाना। मध्याह्न भोजन एवं विद्यालय में संचालित अन्य कार्यक्रमों का क्रियान्वयन एवं अनुश्रवण करना। विद्यालय सुरक्षा एवं सामाजिक सुरक्षा जैसे किशोरावस्था की जानकारी देना। प्रत्येक माह के 25 तारीख को विद्यालय प्रबंधन समिति की बैठक करना एवं शैक्षणिक और अन्य मुद्दों पर विचार विमर्श करना। स्वच्छता दिवस के रूप में प्रति माह 19 तारीख को बैठक करना। ये सब हमारे भूमिकाएं हैं और जिम्मेदारियां भी हैं जो हम लोग को पालन करना है। इसी के संदर्भ में समुदाय का सशक्तिकरण किया जा सकता है। भारत में बाल संसद की जिम्मेदारी सुरक्षित माहवारी, ठोस अपशिष्ट निपटान, सुरक्षित वातावरण, हम है स्वच्छता चैंपियन, वर्षा जल संचयन प्रणाली एवं अच्छे स्वास्थ्य के लिए जल परीक्षण, एसओपी, मध्याह्न भोजन संचालन हेतु दिशा निर्देश आदि वीडियो पाने के लिए अगर आप नए दर्शक हैं तो चैनल को मेरा चैनल सुविधा 2010 को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दें। वीडियो देखने और चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक कर सभी ग्रुप एवं दोस्तों को शेयर कर दें। नेक्स्ट वीडियो और नई जानकारी के साथ फिर मिलेंगे। आपका दिन मंगलमय हो। परिवार के सभी लोग स्वस्थ रहे, मस्त रहे, खुश रहे। इसी शुभकामनाओं के साथ जय हिंद, जय भारत।